और यात रहे हैं हैं पहले लाइक करो लाइक करो लाइक यहाँ वह बात है इतना मेंनद करें आप लोगो के लिए फिर भी लाइक सों कमेंट बिल्क्ल भी नहीं आए मेरे पास को ज़दे जाएए वीडिओ को लाइक कीजिए अब चल्बें वीडियो के का इंडम हैं फ्रेंट्स आप लोग देख सकते हैं BN نिफ्टी 5 इन चेट ऑपन ऑफ और आप फीया है। sed eco gameplay मार्कें निछ हैं क्योंकि यहां पर दीक सकते हैं मार्कट ने ्सील यहिए सपोप्वाइबिक लिया हुआ है पी साइड का जो है मेरा व्यू है सेट टाइम्स जो है वो भी आज बीरिश ही है प्लस निफ्टी जो है वो भी मैं आपको दिखाऊंगी पहले आप यह देख लीजी जो पहले सपोर्ट हो अप रिजिस्टेंस बना काफे बार यहां से रिजिस्टेंस लिया और जैसे ही सिब डेकर एक वैसे ही आमें कॉल साइड में ट्वेट देखने को मिल सकते हैं डाउन साइड में ब्रेक करता है तो पूर साइड में ट्वेट देखने को मिलेगे व्यू मैंने आज आपना लोग को बता ही दिया है क्या रहने वाला है तो यह आप देख सकते हैं वैंगनिफ्ट में काफी अच्छे से जो है मार्केट थोड़ा नीचे गया फिर अभी जो है इसने एक एक ग्रेंड गैडल बनाई सेम जो है इसे लेवल पर से इसने फिर से सपोर्ट लिया और यहां पर आप देख सकते हैं एसल होगा हमारी एंट्री कहां होगी और जो मेरा व्यू है कि मार्केटी से रीटेस्ट करेगा फिर जो है हमें यहां पर नीचे की साइड एक मूव देगा और अगर उपर ब्रेक करता है तो हमारी एंट्री यहां होने वाली है रीटेस्ट के बाद तो रीटेस्ट के जस्ट जो है एंड पे ही हमारे stop loss हो जाएगा ज्यादा बड़े stop loss भी नहीं होगा और हमारे risk भी कम रहेगा तो risk कम रहेगा तो हम ज्यादा targets का हम वेट कर सकते हैं bank nifty के तीन मिन का chart आप देख लिए तो यहां पे जो है हमें देखने को मिल रहे हैं कि market ने इस level को break किया यह position आप देख लिए stop loss कहां है अब मैं आप लोग में targets बताओं कि targets मैं कहां लेगे चल रही हूं अपने तो वो भी मैं आप लोग को यहां पर लगा के समझा देती हूं अच्छे से ताकि आप लोग को पता लग जाए कि कितने का मैं यहां पर वेट करने वाली हूं आराम से जो है मैं यहां पर वन रिशो थ्री तू लेने का try करूंगी लगबग 2000 का तो try करने ही वाले हैं targets मैंने आप लोग को अपने बता ही दिये हैं सारी चीज़े मैं आप लोग यहां पर बता दी है जैसे ही इसको retest करता है retest भी हो चुका है वापस नीचे आएगा तो हम जो है हमारी यहां पर trade ले ले लेंगे निप्टी देख सकते हैं निप्टी भी काफी अच्छा जो है हमें यहां पर bearish टेखने को मिल रहा है आज यह तो आप देखे तो market जो है काफी देर सी यहां पर hold कर रहा है जैसे ही इसे यह break करता है तो हम यह पास और बेच्छे chances हो जाएंगे तो हम wait करेंगे कि कब market जो है यहां पर break out देता है stop loss देख लिजे stop loss कहां है target में आप लोगों को लगा के बताओंगे target जो है कहां है तो position भी साथ की साथ आप देखी लीजे क्या चल रही है position पोजिशन आप देख सकते हैं लगबा कोस्ट के पास ही हम लोग चल रहे हैं क्यों हम जो है अब यहां पर wait करेंगे चीज़े को देखेंगे कि किस तरीके से market जो है moment आती है कैसे कैसे price की moment आती है basically हमें जब हम trade ले ले लेंगे उसके बाद ही जो है चीज़े हमें पता लगेंगी तो फिलहाल हम सिर्फ यहां पर wait करेंगे hold करेंगे अपनी trade को और देखेंगे कि क्या होता है क्योंकि trade निफ्टी में ली है तो इसलिए आप लोगो 100 quantity देख रही होगे तो मैंने जो lot लिये हैं वो दो lot लिये हैं यापे सिर्फ 6 point का ही risk है ज्यादा बड़ा हमारा risk भी नहीं है लगबग 2000 के करीब का profit ट्राय करेंगे आप ही चुके हैं लगबग उसके पास ही 1400 के लगबग एक अच्छा profit देख लिया है लेकिन हम जो है यहाँ पर wait करेंगे हमारे targets का और फिर आप move देखे कितनी अच्छे से जो है market इस return को बना रहा है पतलब यह हमें दिखा रहा है कि हाँ यहाँ पे sellers मौजूद है जो candle हमें बन रही है उसको देख रही अगर यह ऐसी ही जो है इसी के साथ इसी volume के साथ अगर यह close भी हो जाती है तो हमारे पास और पी अच्छे confirmations हो जाएंगे कि हा market जो है वो नीचे ही आएगा तो यह देख लीजिए candle close हो चुकी है दूसरी candle भी start हो चुकी stop loss देख लीजिए stop loss कितने points का है सारी चीज़े देख लीजिए आप यहां पर कुछ भी छुपाया हुआ नहीं है आप लोग उसे जैसे जैसे ट्रिलिंग का मौका मिलेगा stop loss का हम टैम टूटा अंपने stop loss को भी trail करते रहें अप लोग को यह चीज़ है तो हमारे पास 100% जो है शॉल्रिटी हो जाएगे हां果ının ही आने क्का बेएट करेंगे कि कब यू है मार्केट हमें कब से जो है अच्छी डाउनफॉल दिखाए है तो फिल हाल आप देख सकते हैं मार्केट जो है वो सेम उसी ट्वैनलान को टेस्ट कर रहा है बार बार उसको जो है यह वापस अगर डाउनफॉल दिखाता अच्छे वोल्यूम के साथ जैसे हमें पहले कैनल मिले तो हमारे पास अच्छे कन्फरमेशन हो जाते हैं लेकिन स्टॉपलोस को लिएक कर बैठना है कि क्या स्टॉपलोस है जो ट्रेल किया है वहांपे रूकना या फिर हमें टारगेट को देखना है ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि हाँ बेना कोई लेवल देखे वे ट्रेल भी कर लिया कोई मतलब भी नहीं है और आप देखे तो तो friends यहां पर देख लीजिए हमारे जो stop loss है वो hit भी हो चुका है trade जो है वो exit हो चुकी है क्या हुआ है क्या हुआ है क्या नहीं हुआ है कोई बात नी कभी हमेशा profit नहीं होता है कभी-कभी loss भी लेना होता है accept करती हूँ मैं कि हाँ आज मेरी गल्दी है और कल के दिन फिर से हमें trade देखने को मिलेगी तो मैं फिर से आप लोग अपडेट करूंगी चैनल पर नए है तो subscribe करना मत बोलना thank you